नमास्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे की आप phone pay app में अपना bank account link कैसे कर सकते हैं, जिसके बाद आप उसमें से transaction कर सकते हैं, phone pay app को pull तरिके से use कर सकते हैं और recharge कर सकते हैं सबसे पहले अपने phone पे app को open कर लिजिए और ध्यान रहे यहाँ पे आपकी जो ID है उसी number से बनी होनी चाहिए जिस number से आपका account है यानि जो number आपके account में link है app को open करने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा home option में आप आओगे यहाँ पे आपको मिल जाएगा bank balance इस पे किलिक करें यहाँ पे आपको मिल जाएगा add bank account अगर यहाँ पे नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे आपको मिलेगा goal icon इस पे किलिक करें यहाँ पे आपको मिलेगा my qr code इस पे किलिक करेंगे तो भी आपके पास add bank account आ जाएगा तो यहाँ पे आप इस पे click करें add bank account पे और आपके पास यह वाला page आएगा यहाँ पे आपको अपना bank select कर लेना है कि आपका account कोई से bank में है तो यहाँ पे हम search करते हैं kotak bank तो आ चुका है हम इस पे select करते हैं इसके बाद यहाँ पे कह रहा है यह वाला option आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको अपनी वाली sim select कर लेनी है जो number आपके bank account में link है और साथ ही में आपका वो number उसी phone में होना चाहिए जिसमें आप phone पे app चला रहे हो तो हमारे जो number है यह वाला जो दिखा रहा है यहाँ पे वो हमारे इसी phone में है हमने इसी में ही डाल रखा है यहाँ पे हम Voda phone को select कर लेते हैं हमारे Voda phone वाली sim है और continue पे आपको click करना है और ध्यान रहे यहाँ पे आपका जो sim है उसके अंदर main balance होना चाहिए SMS भेजने के लिए अगर उसमें main balance नहीं है यानि पैसे नहीं है तो यहाँ पे आपको phone पे verify नहीं होगा और एक अजीब सा message आ जाएगा तो यहाँ पे कह रहा है यह option आप देख सकते हैं कि हमारा 1 रूपिया कटा है यानि हमारा main balance था इसमें फिर आपको ok पे click करना है तो यहाँ पे इनने हमारा bank ले लिया है आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको मिलेगा proceed to add यहाँ पे आपको कुछ detail मिल जाएगी जो कि हमने blur कर रखी है privacy की वज़े से तो proceed to add पे click करें और proceed to add पे click करने के बाद हमारा जो account है वो बन चुका है यहाँ पे आपको मिलेगा नीची की तरफ set upi pin इस पे click करें यहाँ पे आपको डालनी है अपनी ATM card की detail यहाँ पे आपको अपना जो ATM card है जिस नंबर को आपने इसमें link करा है वो ATM card ले लीजिए और detail डाल दीजिए तो आपको अपना ATM card ले लेना है और इसके जो 6 डिजिट है लाश्ट वाले यह आपको देख लेना है कि क्या है और आपको डाल देना है फिर यहाँ पे पूछ रहा है MM और YY तो यहाँ पे आपको मिलेगा यह expired rate आपको यह डाल देना है तो हम डाल देते हैं तो हमने कर दिया है हमने blur कर रखा है privacy के वज़े से proceed पे आपको click करना है थोड़ा सापको wait करना है और यहाँ पे कहेगा enter OTP तो यहाँ पे आपके जो phone है उसमें network आने चाहिए हमारे दिक्कत आ रही है network नहीं आ रहे हैं हम try करते हैं तो यहाँ पर हमारे OTP आ चुका है और हमने डाल दिया है अब यहाँ पे कह रहा है यह set upi pin यहाँ पे आपको एक upi pin डालना है जैसे ATM card का pin होता है ऐसी आपको यहाँ पे एक upi pin डालना है तो हम डाल देते हैं अपना upi pin आपको भी डाल देना है तो हमने आपको नया pin create करना है और right option पे किलिक करना है दोवारा आपको confirm करने को कहेगा तो वही pin आपने जो पहले डाला था वो आपको डाल देना है तो हमने फिर से enter कर दिया है right पे हम किलिक करते हैं थोड़ा सा आपको wait करना है यहाँ पे और यहाँ पे आपकी जो bank account की detail है वो पूरी तरीके से हो जाएगी आप देख सकते हैं हमारी हो चुकी है हमने blur कर रखा है privacy की बज़े से done पे आपको किलिक करना है और यहाँ पे हमारे पास जो हमारा bank account है वो add हो चुका है तो देखने के लिए आपको back करना है bank account पे किलिक करना है और यहाँ पे दिखा देगा आपका bank account और उसको जो digit है वो दिखा देगा ऐसा आप इसको use कर सकते हैं और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई वीडियो को like करें चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा अगर आपको आ रहे हैं दिक्कत तो comment करना मत भूलिएगा